तो आप आर्थिक नीटियों के बारे में बहुत समझदार हैं देखते हैं क्या लगता है आपको कि कितना समझ्याओं का सामना लोग करना पड़ा और किस तरह से इसमें हम लोग उबर रहे हैं देखे प्रशान जी ऐसा है जब से हमारा लॉकडाउन लॉग हुआ है मार्च से लेकर तो ग्रेजुली सरकार ने सेंटरल गौर्वर्मेंट ने स्टेट गौर्वर्मेंट ने टाइम टू टाइम हम लोग को रिलीज भी किया है जो आवश्यक वस्तू हैं उनको शुरू से खो कोजमर्रा की आवश्यक्ता हैं नहीं थी वह भी अब धीरे धीरे ग्रूम करना स्टार्ट हो गई है सेल अपने पिक अप पे आ रही है हलांकि इस साल के जो वित्यवर्ट हमारा करेंट एर का है उसमें उम्मीद की जा रही कि जो नॉन एसेंशल इंडस्ट्री सें उसमें से प्रूम कर जाएगी बट ऐसे एग्रिगेट अगर हम पूरे फिनेंशल यर की सेल टर्नोर जा प्रॉफिट देखेंगे तो इट विल ओविएसली रिद्यूस फंद लाश्ट इयर विकोस हमको टाइमी नहीं मिला काम करने का तो हमारी सेल तो उतनी अच्छी नहीं हो और फिर आप कमेंट्स कर सकते हैं हम आपके सवाल आपके नाम के साथ में पूछेंगे अच्छा आगे बढ़ते हैं मुझे बताईए कि अपने सहर के डिवलोप्मेंट के बारे में क्या सोचते हैं अब आदोगिक विकास को आगे बढ़ाने के लिए मनला इंडिस्टिल एर प्रशान जी देखिए चाहे देश का विकास हो चाहे हमारे राजी का विकास हो चाहे हमारे व्यक्तिगत विकास की बात करें जब तक हम लोग उद्योगों को ठीक डंग से इस्टैबलिश करके चलाएंगे नहीं तब तक किसी भी व्यक्तिका राजी का देश का विकास नही industry not set up in the means of ancillary because उसमें क्या problems हैं या उसके norms इतने harder हैं कि यहाँ के लोग उसको comply नहीं कर पा रहे हैं लोकल लेविल पे रोजगार का विकास area wise अगर हम लोग बात करते हैं तब तक नहीं हो पाएगा जब तक हम लोग very small scale industry या micro scale industry को develop नहीं करेंगे गोवर्मेंट ने अभी MSME की definition भी change कर दी है और उसमें bankers से बहुत जादा government का भी focus है कि bankers loan दें industry set up हो different type की हमारे प्रदेश में राज सरकारें subsidy दे रही है capital subsidy दे रही इंट्रेस subsidy दे रही है राज सरकारें भी हमारी चाह रही है कि देश में विकास हो राज में विकास हो लेकिन उसके बावजूद भी बहुत ही छोटे छोटे लेवल की कुछ दिक्कते हैं जिसकी वज़े से स्मॉल लेवल पर हमारा जो है अभी उतना विकास नहीं हो पा रहा है हम बात करते हैं जैसे कि वन फोट अगर किसी बंदे को आज की डेट में प्रोजेक्स सेट अप करना है तो जो बहुत सिंगल विंडो सिस्टम पर हमारी स्टेट गौशंट ने बनाके रखा हुआ है कि आपको सिंगल बिंडो से मिलेंगे तो अभी बहुत सारे उत्रमियों को उस विंडो की जनकारी नहीं है आच्छा हाँ गौर्मेंट ने अभी क्या किया है कि industrial investment promotion policy भी बना रखी है जिसके तरह स्टैम duty में भी गौर्मेंट रिपेट दे रही है, interest subsidy भी दे रही है, आपकी electricity duty में रिपेट दे रही है, Monday tax free हो गया, बहुत सारे waivers, exemption subsidies देने के बावजूद, हम लोग अभी उस इस्तर पर नहीं पारें जहां वो चाहते हैं कि हम उस्तर पर आएं, उसका कारण केवल यही है कि लोगों को उतनी परयाब जानकारी अभी नहीं मिल पारी है, देखे सरकार जैसे प्रोड़ता प्योस्था करती है, seminar करती है, बहुत सारे आयोजन करती है बताने के लिए, तो देखे जाहिर सी चीज़े आगे नहीं जा पाए, तो कैसे देखते हैं आप की धरातल पर कैसे पहुंचे इंफॉर्मिशन, जैसे सरकार पहुंचाती है, और किनकी इसके लिए, लोकल एड्मिनिस्ट्रेशन को इंपावर करना चाहिए, वैसे लोकल एड्मिनिस्ट्रेशन इंपावर्ड है सारी बातों के लिए सारे अधिकार उन में नहित हैं, लेकिन ब्लॉग लेविल पे, तैसील लेविल पे, एटलिस कम से कम ऐसे कहीं ने कहीं है, काउंसलर टाइप के होने चाहिए, जो विकास करें या उन नीतियों को उन तक पहुंचाएं, ताकि जो लोग सच्छा में व्य आपार को इस सेटप नहीं कर पा रहे हैं, अचा सोभीत करके एक है, जिन्होंने सवाल पूछा है मुझसे, अभी डाइबरी से सोभीत करके, वो जानना चाते हैं कि ये पैन कार्ड में बड़ी परसानिया होती कहते बनने के लिए, तो आपका बहुत ही इंस्टेंट पैन का काड इशू हो जाएगा, काड आने में थोड़ा समय लगता है हाट कॉपी में, बड़ आपको नंबर उसका स्क्रीन शॉट तो इमेडियेट आजाता है आपकी मेल इडी पर, उसमें कहीं कोई प्रॉब्लम ही नहीं, बाकि किसी के डाटा मैच नहीं करते हैं, तो वहाँ पर इसी से जुड़ा एक और सवाल आ रहा है, ये रगुनात करके हैं, इन्होंने कोईशने किया है, कि उसमें जो गलतियां हो जाती है, जैसे पैन में कभी कोई गलती हो गई, कोई मिश्टेक हो गई, तो उसको अपडेट कराने के लिए क्या होता है, कि पहले, सबसे पहले सिंक्रनाइज हो गया है सिस्टम, वह सारा आधार से लिंक हो गया है, बट अगर आपके आधार में अरर ऐसे, आपके फादर से लें, डीट आफ बर्स में, contact numbers में, थो अगर आप उसको पहले सही करा ओंगे, अपको पैन लेवल पे कहीं भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, वह आपका इमेडियेट इंस्टेंट काम होता है आधार अगर आपका सब कुछ सही है तो कहीं कोई प्रॉब्लम है डेली हम लोग के हैं कम से कम सो पैंगाड इशू होते हैं अच्छा कोई दिक्कार नहीं आज आप समय लिए लाखों पैंगाड तो हमने बना दिये राइवरेली शहर में बहुत सारे लोग हमारे साथ में जुड़े हुए हैं और अलाग आप क्या करना कोई सवालात है तो आप हमसे पूछ सकते हैं क्योंकि हमारे साथ में वरिष सुसी कि आपने इंडिस्टिल डेवलप्मेंट के बारे में बाता है अच्छा भारत सरकार जो बहुत सारी योजनाई लेके आ रहा है बारत के प्रदानमंति लगातार आप देखिए तो एक उर्जा के साथ में बोलते हैं और वो कहते हैं कि भाई ठीक है आपको व्यापार आगे बढ़ाना तो बहुत सारी योजना यहां ना वोजे थोड़ा सा बताई कि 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 अपने बेजनस को स्टार्ट करना हो जिसको छोटा सा बिजनस करोण उपय के लागत से उसको बात करने है तो उसे क्या करना चाहिए मतलब जो बेसिक प्रकृए है क्या हो सकती उसको देखे श इसा है कि government की बहुत सारी scheme है, scheme का लोग benefit भी ले जा रहे हैं, मैंने बताया जाना तक जिसको जानकारी है जे, जे schemes की बात करते हैं, तो बहुत सारी multiple schemes है, government ने 2 crore तक के loan का CGTMAC में free करके रखा हुआ है अच्छा अगर आपको कोई भी industry set up करनी है आज की date में, तो you can avail the loan up to 2 lakhs without any collateral security 2 lakhs? 2 crores 2 crores, अच्छा I think it is the sufficient means of finance की, अगर आज की date में small level industry आपको लगानी है, 2 crore रुपए sufficient fund है बिल्कुल ठीक बात है इसके अलावा stand-up India scheme government ने लागू का रखी है, जो especially for women entrepreneurs है and SCST entrepreneurs के लिए है, महिला के लिए, इस पे आपको एक करोड तक का loan मिलता है without security but project should be new in all respect, आपको new कुछ भी करना है, चाहे आपको manufacturing sector में करना है, चाहे service sector में करना है, वहाँ आपको एक करोड तक का finance मिलेगा इसमे but entrepreneur should be woman and SCST candidate, वहाँ पे आपको कुछ देने की जरुवत नहीं है तो मुझे बताईए कि जैसे अभी जो परिस्थितियां चल नहीं कुल मिला के, मार्केट एक तरह से एक ऐसी बीमारी आती, अधर से ऐसी सत्रुख से हम लोग लग लड़ा रहें तो बहुत सारी समस्चाहें भी है, ऐसे में क्या है कि जो एक तरह से जिसको लगाना है, मतलब काम करना है वो कहीं नहीं की घबडा भी राकी नहीं, यार मैंने एक क्रोण रूपय लोन ले लिया, दो क्रोण रूपय का लोन ले लिया तो जहां पर जिस बंदेवों जैसे में राइबरेली जिले जहां हम लोग बैठे हैं, अगर इसकी बात करते हैं, तो यहां पर जो भी लोगों की intent of mind है, वो यह है कि यहां पर जो agriculture based activity है, उसको ज़्यादा करने में उनका interest होता है जैसे rice graining का इन्होंने project लगा दिया, floor milling के projects लगा दिये, इन सब पर इनका focus ज़्यादा होता है industry wise, अपने बहुत ज़्यादा technical projects नहीं हैं, जो हैं बहुत ही nominal projects हैं, तो अगर small level industry में rice milling, floor milling या other food sector में अगर हम लोग लेते हैं, तो इसमें sufficient subsidy भी government दे रही है, 25% आपको capital subsidy है, 100% interest subsidy state government दे रही है, आपका कुछ ब्याज नहीं लगना है, सारी की सारी आपको सुविधा मुईया, बस इसके लिए यह है कि थोड़ा बंदे को active होकर के आगे आना पड़ेगा, मुझे बताईए आपकी, जो अगर मैंने एक करूण उपय का loan लिया, बेसिक बात को अगर आपको immediate अनुदान दे रही है न उस पर, अच्छा, हाँ आपको अनुदान दे रही है, उसके अलावा जो एक करोड़ों के में आप term loan लेते हो, उसमें पूरा का पूरा माइक्रो लेविल पर आपका पूरा का ब्याज गवर्मेंट माफ कर रही है 5 साल तक, बहुत सारी अन पूरा को भी थोड़ा अपना बूस्ट करना चाहिए कि वो लोग भी help करें तो हाँ, बहुत आउशकता है, बहुत है, लोगों को जानकारिया नहीं है, हम लोग तो सारा दिन इंटरनेट पे, सारा दिन मेल पे, स्कीम परते हैं, हर जगा देखते हैं, जितने बंदे हमारे connection में आते हैं, हम लोग भाई वे आप सेमिनार या लोगों की मारफत संदेश भिजवाते हैं, जो लोग करना चाहिए, आकर मिलें, संपर्द करें, अगर सारी चीजें फिट बैठती हैं, ऐस पर नॉम्स बैठती हैं, तो उनका काम होता है, तो अगर आपको भी देखे ब्या तो आपको मेहनत भी करनी पड़ेगी, और जो पैसा लिया है अगर आपका ब्याज भी मुफ्त है पांच सालों के लिए, तो आपके अंतर अगर जजबा है कुछ करने का, तो आप कर भी सकते हैं, चलिए, अचा, मुझे बताईए कि, इसकीम की बात हम लोगों ने कहीए, सं हम लोग एक जिम्मेदार ही है, आप भी एक सामाजिक विक्तिवों में से हो, तो तो ताइम आपको प्रशान जी, स्कीम चलानी पड़ेंगी, क्योंकि स्कीम क्या है, ताइम तो तो ताइम रिवाइव होती रहती है, वन टाइम प्रोग्राम नहीं है, आप क्वाटरली, बीकास में बढ़ावा होगा, गृवर्स्ट्री नहीं बढ़एगी, तब तक गृवर्मेंट का टेकस काली में बढ़ेगा, विकास नहीं हो सकता है, ही है Install विकास कई सवाल यह ह besteht问 कि, किसी व्यापार को सुरू करेंगे तो कौन-कौन से रिस्टेशन करने पड़ते हैं ? बैसिक ऐसा है कि हर व्यापार के लिए लग रेजिट्रेशन की नीड होती है अगर उनको ट्रेडिंग करना है तो सिंपल केवल जी एस्टी रेजिट्रेशन की आवशकता है अगर उनको इंडेश्ट्री लगानी है तो उसमें पॉल्यूशन का फायर का उद्यमाधार का इंडेश्ट्री का फूड सेक्योटी का बहुत सारे मल्टिपल लाइसेंस की नीड होती है अच्छा हर प्रोजेक्ट की अलग रिक्वार्मेंट है नेचर आप प्रोजेक्ट पे भी डिपेंड करता है बहुत हैजर्डर्स प्रोजेक्स हैं तो आपको पॉलूशन से फिर आपको लाइसेंस भी लेना पड़ता है बाकी जनरल के लिए जी एस्टी और यही सब है उसम मजले बैपारी में जिनकों कह सकते हैं कि एक तरह से मीडियम क्लास के जो लोग है तो उनकी समझ्यों के बारे में क्या कहना है तो कि आर्थिक चीजों को आप समझते है थोड़ा यह है कि देखिए जो नॉन पेरिशेबिल आइटम है अगर आप बात कर लें जूलरी की की पर्स के नॉमिनल रेंट पे करना है स्टाफ की सेल्वी देनी है बहुत कोई खर्चे नहीं है तो मेरा ख्याल है वह सब तो रिकवर कर गए हैं सेल अपनी उस लेविल पर नहीं है होटल इंडश्ट्री को लेकर एजूकेशनल सेक्टर को लेकर वो लोग थोड़ा इस्प पर नहीं है है होटल इंडश्ट्री और हमारे एजुकेशनल से अपने करें है क्या करें होटल इंडश्ट्री वाले क्या करें क्यों कि बहुत सारे लोगों से मेरी बात हुई जैसे भी राइवरे लिए प्रोग्रम लेकिन उसमें उनकी कॉस नहीं रिकावद हो पारी है अच्छा है सारी ऑपरचुनिटी से गवर्मेंट सारी सब्सेडी दे रही है बेनिफिट से रही है आप नया वैपार इस्टेबिश करिए कोई प्रॉब्लम नहीं है यह तो अच्छा समय है अब तो जो भी हुआ सो हुआ आप तो सब इक्वल हो गए अब तो स्टार्ट करन आगे बढ़ने का सब्सेड़ा बिल्कुल यह तो होता ही है कि एक समय विप्रीद आता है तो उसमें नए उद्यमियों के लिए उसर होता है वो तो नए उद्यमियों इस्टेबिश करें हम लोग बहुत सारे उद्यमि बात भी कर रहे हैं प्रोजेक्ट सेट अप करने के लि आपके साथ में जुड़े हैं मेरे भी आप भाई की तरह हैं मैंने बहुत पहले से आपको देखा और आज आपको 20 साल होगे प्रैक्टिस करते हुए मैंने ग्रेजुएशन तो यहीं से की थी उसके बाद डैली से मैंने सीय स्टार्ट किया कुछ समय डैली रहने के बाद व अब जो भी जानकारिया मार्केट से संबंदित होंगी वह आप तक पहुंचाएंगे क्योंकि यहां पे इसोशेशन कभी की स्टाफना हो गई है और एसोशेशन भी जो है वह कही न कहीं अवेडनेस का रिकम के तहत हम लोगों के साथ में जुड़ेगा और जो भी छोटे से पड़े ब्यापार होंगे आप कोशिश करिये और ऐसे लोगों से कौंसलिंग लीजे बहुत सारी जानकारिया आपको मिलेंगी और तभी आप अपने ब्यापार को आगे बढ़ाएंगे आप हमारे साथ में लाइव स्टूडियों में जुड़ें इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद थैंक्यू प्रशान जी बहुत आगे आप बढ़ें मेरी बहुत बहुत शुक्ताम नहीं तो सुशील संतानी सीय हमारे साथ में मौजूद है जिनसे हम लोगों ने मार्केट के बारे में बात की और इन्होंने बताये कि अगर आपको बिजनेस करना है तो हर इस्तिती से निपटने के लिए तैयार है और मार्केट से सम्मंदित जो भी आपके काम आने वाली जानकारी उसको हम देते रहेंगे लेकिन कोरोना वाइरस के अभी कोई दवा नहीं बनी है तो आपको करना क्या है आपको सौधान रहनी की आउशकता है आपको मास्क लग हुआ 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 है